नमस्कार विद्ध्यार्थियों और प्रिये दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल विख्री हफ़े जैसा कि मैंने अपने कम्मूनिटी पे पोस्ट किया था कि मैं इंडियन रिवालिशनलीस के उपर एक शंक्ला लेके आऊंगा या फिर योगी श्री और विंदो के रूप में याद करते हैं पर उनके लाखों अन्वाईयों को ये जानकर आश्चर होगा कि वे भारत के क्रांतिकारियों के संसाफ़कों में ते भी एक थे तो चलिए जानते हैं उनके विशय में इनका जन्व 15 अगस 1872 में कलकत्ता में हुआ उनके पिता डॉक्टर क्रिश्न तुन भोष एक तिविल सर्जन थे माता का नाम सुनलोटा था और औरमिंदों उनकी तीसी संतान थे माता पिता ब्रह्म समाज के अन्युआई थे हाना कि उनके जन्व के समय ब्रह्म समाज का समुदाय विभाजन के दौर से गुजर रहा था एक तरफ मुक्य धरा के ब्रह्म समाजी थे जो खुद को हिंदू सुधारक यानि की हिंदू रिफॉर्मर बानते थे और जो इनकी माता का परिवार था वो इसी खेमे का था दूसरी तरफ केशव चंदर सेन के नेत्वत्त में एक समुदा जो ब्रिटिश साशकों के साथ जुड़ने में सक्षम होने के लिए पश्चमी करण यानि की वेस्टनाइजेशन करना चाहता था क्रिश्ण धुम जो से वो इसी समुदा के सदस्य थे दो पहलों के बीच तनाव का अरविंदो पर गहरा प्रभा पड़ा होगा हाला कि डॉक्टर अंग्रेजों की नकल करने के लिए इतने उत्सुप थे कि उन्होंने औरविंदो को एक अंग्रेजी शैली का नाम दिया घर पर बंगाली बोलने पर पाबंदी लगा दी जिससे उनके बच्चे बस अंग्रेजी बोलें औरविंदो को भारती भाषाओं में बस फूटी फूटी हिंदी सीखने को मिली उसके बाद जब वो पांच वर्ष के थे तो 1877 में उन्हें लॉरेट्टो फॉट इसकूल दार्जलिंग भेजा गिया जहां उनकी प्राख्मिक अंग्रेजी भाषा में शिक्षा दिक्षा हो सके थे 1889 में परिवार इंग्लेंड चला गिया जहां उनके भाई एमैनुवल मैथ्यू का जन्म हुआ जिन्हें हम बारिन घोष के नाम से जानते थे उनके माता पिता उसी वर्ष उन्हें उनके दो बड़े भाईयों मनमोहन और बिनौए खोष के साथ इंग्लेंड में मैंचेस्टर में छोड़कर भारत वापत आ गया उन्हें इंग्लेंड में एक अंग्रेश परिवार के साथ छोड़ दिया गया जिन्हें निर्देश दिया गया था कि लड़कों को किसी भी भारतिये से परिचित होने या किसी भी भारतिये प्रभाव से गुदरने की अनुमती नहीं दी जानी चाहिए इस प्रकार अरुबिंदो अपनी मूल भाषा, संस्कृति या धर्म से लगभग बिना किसी तरह के संपर रखते हुए बढ़े हुए दिसंबर 1890 औरुबिंदो किंस कॉलेच छात्रोस्ती परिक्षा में बैठने के लिए कैम्बरिज गए और प्रत्थम किस्थान हासिल किया 1890 में वैक्ट क्लासिकल में डिग्री प्रत्थ करने के लिए कैम्बरिज गए लेकिन उनका असली उद्देश परिक्षा की त्यारी करना था क्योंकि ये उनके पिताश्री की इक्षा था अपनी तैयारी के लिए उन्होंने संस्क्रित, बंगाली, हिंदू और मुस्लिम रिती रिवाजों और ब्रिटिश नागरिक और अपरादिक प्रत्थियाओं को सीखना शुरू कर दिया ये पहली बार था कि उन्होंने अपने मूल देश ते संबंदित कुछ भी सीखा था हाला कि शुरू में उन्हें संगर्श करना पड़ा लेकिन अचानक अपनी संस्क्रिती के संपर्थ में आने से उन पर उस युवावस्थास में बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा एक बहुत ही धिमान विप्ती होने के नाते उन्होंने अपनी डिग्री या आईसियस प्रवेश परिक्षा के लिए आवशक पढ़ने से उपर जाकर बड़े पैमाने पर पढ़ना चुरू कर दिया मई 1892 में आईसियस की प्राडम्धिक परिक्षा उत्तीर करने के बाद वे मुख्य परिक्षा देने के लिए लंदन चले गए और कैम्बरिज के विप्रीत लंदन में शाक्त्रों सहीत सभी वर्गों का एक महत्वकून भारतिय समुदाय था और उन्होंने युवा आईसिय माज की बैठक में भाग लिया था अक्टूबर 1892 में उन्होंने घुरसवारी परिक्षा देने से इंकार कर दिया जो अनिवारे और अंतिन आपचारिक्ता थी और उन्हें इस कारण आईसियस की सूची से हटा दिया गया जिसकी वज़े से इनके पिताजी को बहुत ही गहर के लिए नौकरी पर रखा बड़ोदा के शासक ने उस युग के कई प्रतिभाशाली भारतियों को उधार वित्तिये साहता प्रदान की थी जिसमें बिया रंबेटकर और अरविंदो खोष्ट दोनों ही शामिन थी इस प्रकार जन्वरी 1893 में और अरविंदो 14 साल के बाद भारत वापस आए औरविंदो प्रशासन के लिए एक सक्षम अध्यकारी थे लेकिन उन्हें ये काम बहुत आकरशक नहीं लगा इसलिए वो अपना जो खाली समय था वो पढ़ने में बिताने लगे जिसमें प्राचीर हिंदू महाकापडियों से लेकर समकालीन राजनीतिक तक सब को शामिल दरते जिसके माध्यम से वैस्वयम को भारत से परिचित करा रहे लेकिन इसके बाद केजी देशपांडे के अरूद पर उन्होंने बॉंबे में प्रकाशत पाताहिक पत्रिका इंदू प्रकाश के लिए लिए लिखना शुरू किया और ये पहली बार था जब अरूदो ने राश्ट्री मुद्धों पर अपने विचार वेकित करना शुरू किया था न्यू लैंप्स और ओल्ड नामक एक शंकला में उन्होंने अंग्रेजों द्वारा दी गई महत्तोहीन रियायतों से खुश होती कॉंग्रेस का मधा बढ़ाया उन्हें प्रशा अलिनी बोस से शादीगी जो उनसे आधी गुम्रगी थी जिसके बाद बढ़ोदा के महराज ने उन्हें अपनी जीवनी लिखने की दिम्मदारी दे दी 1902 में औरविंदो ने सतीष चंद्र बोस द्वारा इस्थापेज अनुशीलन समीती में शामिल कार्यकरताओं से मिलने के लिए बंगाल का दोरा किया और सिस्टर निवेजिता जो की स्वामी विवेकानंद की शिश्या थी और स्वामी विवेकानंद की मृत्यू के बाद से राजनीती में सक्री हुई थी उन्होंने बढ़ोदा का दोरा किया और औरविंदो ने अनुशीलन समीती की स्थापना में मदद करने के लिए उन्हे अपने अध्यक्षिय भाशन में कहा हम भारत में ब्रिडिस शातन के इस्थाइत्यों की वकालत करते हैं और यहीं पे वो मौका था जब अरविंदो दिलक से प्रतमबार मिले और क्योंकि दोनों ही मुक्षधारा के कांग्रेसियों की दास्ता पूर्ण वेवार के प्रती एक नापसंदगी रखते थे तो दोनों के बीच तुरित बंधन बंदिया जिसके कुछी समय बाद और विंदों ने एक लेक लिखा भवानी मंदिर और ये भवानी मंदिर के नाम से जो लेक प्रकाशित हुआ इसमें उन्होंने भविश्य के योद्धा भिख्शों को पढ़ाने की एक अलग इस्थान पर एक मंदिर सह विद्याले बनाने का विचार रखा उन्होंने नर्मदा के सट पर मंदिरों के शहर करनाली में एक इस्थान चिन्हित भी कर लिए जिसके बाद 1906 में एक ऐसी खटना खटी स्वदेशी आंदोलन और विभाजन जिसके विरोज में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ और औरविंदों ने बढ़ोता कॉलस के स स्थापना की और जल्द ही इसके कई अनुवाई बन गाए और स्वामी विवेकानंत के छोटे भाई धुबेदर नाद गत्थ इसके संपादक बन गाए बारिन और उनके सयोग्यों को अकबार चलाने के लिए छोड़कर और विटिश और मिश्नरी नियंत्रित संस्थानों क सथापना में जुलाई 1906 क्लकत्ता में नेशनल कॉलेज की सठापना हुई जिसके पहले प्राचार और बिंदो थे और बिंदो ने विबिन चंडरपाल दौरा शुरू किये गए आखवार बंदे मातरम के लिए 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 नहीं किया लेकिन भाई ये यह से लोग यहां तक कि शुदूर दक्षिड अफ्रीका में बैठे गांगी जी और इंग्लैंड में बैठे जवाला लैरू भी इंगे दिल्चस्पी ले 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 लिए उनके लेखन में दम इस्ष्ट था कि वह लाल बाल पाल तिकडी का समर्थन करते हैं और यह तिकडी जितने कॉंग्र अपने लेख में करना शुरू कर दिया था अंग्रेजों को हाला की पता था कि उनके लेखन दे राश्टबा की भावनाओं में ब्रद्धी हो रही है लेकिन अंग्रेज जो थे वह बंदे मात्रम के संपात किये कॉर्शल के आगे घुपने डेक सुते हैं क्योंकि उनके जो गुटों में बट रही थि जब दो समदाओं में विभाजित हो रही थी सूरत प다가 जब हो रहा था उस समय औरविंदों ने उग्रबादियों को राश्ट्रबादी कहा है और नरब पंधियों को वफादार कह कर कर त rubbish किया है यहां वफादार का अर्थ है डिडिश सरकार का इसी बीच एक बहुत ही अच्छी घटना होती है जिला नया धिश डगलस किंग फोर्ड द्वारा जुगांतर की कर्बचारियों से पुष्टाइश की जाती है और उन्हें जेल में डाल दिया जाता है जिसके फल्सुरूप जो क्रांतिकारी हैं उन्हें बहुत आग्रोश की खामना उत्पन होती है परंतु अंग्रेज अधिकारियों को इसकी बने जाती है और उन्हें जो जज्ज थे किंग फोर्ड उसको बिहार की मुझफ़वर्पूर्ड में इस खानातरित कर लिया लेकिन जो प्रफिल चाकी और खुदी रामबोश दो नाम बहुत महिस्तपू आते हैं या पर उन्होंने मुझफ़र्पूर में जाके किंग फोर्ड पर हमला किया बंफेका परंतु धुर्भा के वश्ज ये जो हमला था ये अतपल लहा लेकिन इसके फल्सरूप किसी तरह अंग्रेजों को इस खटना का संबन बारिन घोश और अरुबिन घोश से मिल दोनों को कई अन्य लोगों के साथ ज्यूफतार कर लिया गया और अली पूर्बं केस के प्रसित्द मुकत्मे के लिए सभी कहाईद्यों को अलीपूर जील नगाए लिया जेल प्रांगण में उनकी गोली मार कर हत्या करती है। पुलिस ने अरविंदो को हमलों के पीछे का सरगना के रूप में देखा, लेकिन उनके और हिंसास के किसी भी करते के भी, कोई सीधा संबंद इस्थापिस नहीं करते की पुलिस। अरविंदो ने चितरंजन दास को अपना यहां पे वकील बनाया। मई 1909 को फैसला आता है जिसमें बारिन घोष्ट और लासकर दत्त को मौत की सजादी जाती है। लेकिन अरविंदो को आदात कर दिया जता है। इस प्रकार अरविंद घोष्ट राष्टी नायक बंदर जेंसे बाहर आते और सिस्थर निवेजिता ने भारत का मैधनी घोषित किया। मैधनी इटली के देश से संबंदित है और यहां पे सिस्थर निवेजिता ने अरविंदो घोष्ट को भारत का मैधनी घोषित किया। यही वे समय था जब उन्होंने बंदर मातरम और जोगांतर को छोड़ दिया क्योंकि अंग्रेजों ने उसको बंदरा दिया था और अरविंद ने जून 1909 में एक नया अक्वार कर्म योगिन शुरू दिया। जिसके बाद उन्होंने अपना महत्तुपूल भाषण जिसको हम उस्तर पड़ा के नाम से जानते हैं वो उन्होंने दिया और यह उनका पहला सावजरिक संबोधन था और उन्होंने आध्धात्मिक्ता के बारे में यहां पर बात कुई परवरी 1910 ब्रिटिश अधिकारी उ और यह वही समूँ था जिसने अलीपुर जेल में रिवॉलवर की तस्करी की थी जिससे नरेंदर नाथ भुस्वामी की हद्धा की गी शे महिने के बाद क्योंकि उनको लगा कि यह जो चंद्र नगर का एंक्लेव है यह इतना दाता सुरक्षित नहीं है तो वह पॉंडी च हो जाता कि कुछ महीने या फिर पुस्ताल बिताएंगे और जब बातावरन वापस से नॉर्मल हो जाएगा तो वह वापस आ जाएगे हाला कि जैसे जैसे महीना बीचता गया वैल लगातार आध्धात्मिक, सहार्मिक और सब्दता विश्यों की स्कोच की ओर बढ़ते चले उनका राजनीतिक जीवन यहां पर समाथ हो जाता है लेकिन उनका आध्धात्मिक जीवन यहीं पॉर्णी चली से शुरू होता है उनके कुछ अन्याईयों को निराशा जरूर हद लगी कईयों को उमीद थी कि वह वापत लोटाएंगे लेकिन और बिंदो घोष श्री और बिंदो बनने की राव पर निकल पड़े थे और बिंदो की जो यह दिशा परिवर्तन हुआ और बिंदो का जो दिशा परिवर्तन हुआ यह शायद समझ में नहीं आया लोगों को उसमें लेकिन उनके लेखन से यह इस्पर होता है कि वह इस मिस्टर्श पर पहुंच चुक और सब्धिता गढ़ाई रड़नी होगी जो राजमीतिक स्वत्रत्ता प्राप्त करने से कहीं अधिक पेढ़न हो सकती है यह उनकी अध्बुत दूर दर्शिता को ही दर जाता है क्योंकि यह आज की राजमीतिक स्वत्रता के बाद साड़े साथ सब्सक्राइब अधिक समय जहन अध्यक किया और औरविंदो घोचते योगी औरविंदो का सफ़र शुरू कर दिया उनकी इस सफर की शुरुआत के साथ मैं आज का अपना विशय समात करता हूं यदि स्री औरविंदो के राजनातिक विचार को जागना हो तो ज़रूर कमेंट करें अगला सब्सक्र म ये और नहाओ